हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका sociology classes के हमारे यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारा जो है दिसंबर 2022 का एग्ज़ाम हो चुका है और अब हम जून 2023 के एग्ज़ाम के लिए शुरुआत करेंगे। तो आज हम परिचय के रूप में देखेंगे Auguste Comte. तो Auguste Comte हमारे सिलेबस में अलग से नहीं दिया गया है, लेकिन समाजशास्त्र के संस्थापक होने के नाते इन्हें पढ़ना बहुत ज़रूरी है। लगभग हर एग्ज़ाम में Auguste Comte से क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। तो इससे पहले हम समाज के उद्भव की कुछ प्रमुख पृष्ठभूमि जान जाते हैं। समाजशास्त्र शब्द अर्थात sociology जो शब्द है तो यह दो शब्दों से मिलकर बना है, सोसियस और लोगस। तो इसे सोसियस का अर्थ जो होता है वह हो जाएगा समाज से, और लोगस का अर्थ यहाँ विज्ञान से लिया जाता है। तो सोसियस जो है यह एक लैटिन भाषा का शब्द होता है सोसियस, और लोगस जो है यह ग्रीक भाषा के शब्द से बना है। इसीलिए समाजशास्त्र को दो अवैध भाषाओं की संतान मानते हैं रॉबर्ट बी स्ट्रीट। और बी स्ट्रीट का एक कथन और है, उन्होंने अपनी द पुस्तक द सोशल ऑर्डर 1970 में लिखा कि समाजशास्त्र जो एक विषय है यह नवीन है, लेकिन इसका जो है अतीत काफ़ी पुराना है। मुख्यतः समाजशास्त्र की जो शुरुआत मानी जाती है वह औद्योगिक क्रांति, औद्योगिक क्रांति और फ्रांस की क्रांति की क्रांति से देखा जाता है। यहाँ तक कि इससे के इस जो औद्योगिक क्रांति और फ्रांसीसी क्रांति के पहले जो है यूरोप में प्रबोधन युग आया था, जिसे हम वाणिज्यिक क्रांति और वैज्ञानिक क्रांति के नाम से भी जाना जाता है और इसे पुनर्जागरण काल भी कहा जाता है। लेकिन जो है समाजशास्त्र के अध्ययन या उदय की बात माना जाता है तो समाजशास्त्र में औद्योगिक क्रांति और फ्रांसीसी क्रांति को अधिक महत्व दिया जाता है। औद्योगिक क्रांति जो है 1760 में और फ्रांसीसी क्रांति सत्रह सौ सेवनटीन एट्टी नाइन में हुआ था। इसके अलावा फ्रांसीसी क्रांति होने का कई कारण थे। फ्रांसीसी क्रांति होने का कारण कि उस समय जो वहाँ की व्यवस्था पाई जाती थी वह सामंतवादी व्यवस्था थी, जहाँ पे स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व जैसी अवधारणाएं नहीं थी। वहाँ पे तीन प्रकार के जो है समूह पाए जाते थे सामंतवादी समाजों में। एक संपत्ति समूह जिसके अंतर्गत आपके भूस्वामी, जमींदार, सामंत, सरदार आदि लोग पाए जाते थे जिनके पास भूमि का अधिकार होता था। दूसरा संपत्ति, द्वितीय संपत्ति समूह में धार्मिक नेता आदि शामिल होते हैं, जैसे पादरी और बिशप। यह सर्वाधिक धनवान लोगों का समूह होता है जो कि कुछ नहीं करता और लेकिन सर्वाधिक प्राप्त करता है। तो सामंतवादी जो व्यवस्था पाई जाती थी उसमें जो है सर्वोच्च स्थान किसे प्राप्त था? पादरियों को या धर्मगुरुओं को। और तीसरा समूह ऐसा था जिसमें शेष लोग जैसे किसान, व्यापारी, कारीगर, नौकरी पेशा, दास आदि सब आ जाते थे। तो बाटोमोर ने कहा है कि क्रांति के पूर्व फ्रांस में अमीर लड़ते थे, पुजारी पूजा करते थे और जनसाधारण जो दास थे वह उनका खर्च उठाते थे, अर्थात उत्पादन करते थे कौन? दास लोग, लेकिन अमीर उसे उपभोग करते थे और पुजारी अपना पूजा करते थे। फ्रांसीसी की क्रांति जो है वह लुई सोलहवें, उस समय के राजा कौन थे जब फ्रांस की क्रांति हुई? लुई सोलहवां एक कमजोर और प्रभावहीन राजा थे और उस समय जनता के अंदर का इतनी बेरोजगारी, भुखमरी थी कि उन्होंने इसे वहन नहीं कर पाए और जनता में विद्रोह हो गया। उस समय की एक रानी थी, उनका जो कथन था, लुई सोलहवें की रानी पत्नी महारानी अंतोनेते, क्या नाम था इनका? अंतोनेते, अंतोनेते। तो इन्होंने अपनी फिजूल खर्ची कम करने के बजाय लोगों अर्थात भूखी जनता जो थी फ्रांस की, उस संदर्भ में यह कहा कि जब वह खाने खाना मांगने महल में बाहर इकट्ठा हुए तो उन्होंने कहा कि यदि तुम्हारे पास ब्रेड या रोटी नहीं है तो केक खा लो, जिससे जनता में और अत्यधिक आक्रोश बढ़ा। इसके बाद यूरोपीय समाज का जो है, उस समय यूरोपीय समाज में जो है बुद्धिवादी युग का प्रवेश हुआ था। दार्शनिक बहुत तर्कवादी थे, मतलब इन सब आधारों का था। तो कुछ फ्रांसीसी विचारकों का जो है यूरोपीय फ्रांसीसी तार्किकवादियों का प्रभाव पड़ा, जिस कारण वह वहाँ से अपने यहाँ आए। इन फ्रांसीसी दार्शनिकों में वाल्टेयर, लॉक, ब्रिटिश दार्शनिक लॉक जो थे उनका प्रभाव बहुत देखा गया वाल्टेयर के ऊपर। इन्होंने धार्मिक सहिष्णुता और बोलने की स्वतंत्रता यानी फ्रीडम ऑफ स्पीच का समर्थन किया और व्यक्तियों को बोलने तथा अभिव्यक्ति के अधिकारों के पक्ष में थे। इसके बाद दार्शनिक रूसो थे, जिन्होंने अपनी पुस्तक सोशल कॉन्ट्रैक्ट में कहा कि किसी भी देश की जनता अपने शासक चुनने का अधिकार था। इससे पहले क्या था कि सामंतवादी समाज में यह माना जाता था कि जो राजा है वह उस ईश्वर ने उसे शासन करने के लिए चुना है।
तो इन सब का मिथ था, जिस कारण जनता में विद्रोह हुआ और अंत में जाकर वहाँ पे फ्रांस की क्रांति हुई और जिस कारण वहाँ पे पूंजीवादी व्यवस्था का उदय हुआ। उसके <coughs> सॉरी इसके बाद औद्योगिक क्रांति औद्योगिक क्रांति जो कि फ्रांस की क्रांति से पहले हुआ था और औद्योगिक क्रांति में जो है एक का एकाएक उत्पादन में जो है वृद्धि हुई। औद्योगिक क्रांति को मुख्यतः जो मानव रहित मानव के द्वारा उत्पादन किया जाता था, वहाँ पे मशीनों का अत्यधिक प्रयोग होकर उत्पादन किया जाने लगा, उसे ही औद्योगिक उत्पादन या औद्योगिक क्रांति के नाम से जाना जाता है, अर्थात फैक्ट्री प्रणाली। तो औद्योगिक उत्पादन के साथ साथ सेंट साइमन जो थे वह उन्होंने इसे औद्योगिक समाज का नाम दिया था। तो यह भी पूछ लिया जाता था किसने सर्वप्रथम औद्योगिक प्रणाली को औद्योगिक समाज कहा है, तो सेंट साइमन। और सेंट साइमन कौन थे? तो सेंट साइमन अगस्त काम्टे के गुरु माने जाते हैं। इसके अलावा इन्होंने समाज का अध्ययन किया, लेकिन समाज के अध्ययन को एक अलग विषय के रूप में देखा और जिसे इन्होंने सोशल बायोलॉजी नाम से कहा। किसने? साइमन। साइमन जो थे उन्होंने समाज का अध्ययन एक अलग विषय के रूप में किया और सोशल बायोलॉजी सोशल बायोलॉजी नाम रखा, अर्थात सामाजिक जीव विज्ञान। तो यह भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्ट है कि सामाजिक जीव विज्ञान की बात कौन करते हैं। तो इसके बाद आते हैं अगस्त काम्टे। तो अगस्त काम्टे कौन थे? अगस्त काम्टे को समाजशास्त्र का पिता माना जाता था। अगस्त काम्टे का जन्म सत्रह सौ अट्ठानवे में कहाँ पे हुआ था? फ्रांस में। उस समय फ्रांस में बहुत तरह की घटनाएँ घट रही थी, अर्थात समाज में घटित होने वाली घटनाओं को आ, के लिए जो आधुनिक विश्व की नींव, औद्योगिक युग की नींव रखी जा चुकी थी। और एक चीज़ और, अगस्त काम्टे का जो पूरा नाम है वह बहुत बड़ा है, वह है रेसिडोर रेसिडोर Auguste Marie Francois Xavier Comte जो है अगस्त काम्टे का पूरा नाम है। सेंट साइमन जो है अगस्त काम्टे के गुरु थे और इन्होंने दोनों ने आगे चलकर 1822 में 1822 में एक पुस्तक लिखी जिसे plan of the scientific operation necessary for the reconnaissance of society नाम इन्होंने दिया। इसके बाद जो है इन दोनों में कुछ लेकर तनाव होने के कारण दोनों में विच्छेद हो गया था, अगस्त काम्टे और सेंट साइमन में। तो अगस्त काम्टे ने अकेले प्रयास के माध्यम से सर्वप्रथम जो है समाजशास्त्र को सामाजिक भौतिकी, सामाजिक भौतिकी नाम दिया। लेकिन जो यह शब्द था सामाजिक भौतिकी, तो इन्हें बाद में इसे चेंज इसलिए करना पड़ा कि एडोल्फ क्वेटलेट, जिन्होंने 1835 में ही इस शब्द से एक लेख लिखा था, अर्थात अपने लेख में सामाजिक भौतिकी शब्द का प्रयोग किया था। इसके बाद वह शब्द उन्होंने पेटेंट करा लिया। कुछ लोग कहते हैं कि क्वेटलेट ने इसे चुरा लिया, तो अब जो कहा जाता है वो कहा जाता है, लेकिन जो है सामाजिक भौतिकी पेटेंट किसके नाम से हो गया, क्वेटलेट के नाम से, जिस कारण से अगस्त काम्टे को यह नाम बदलना पड़ा और आगे चलकर उन्होंने इसको समाजशास्त्र, समाजशास्त्र अर्थात सोशियोलॉजी, सोशियोलॉजी नाम दिया। तो सोशियोलॉजी नाम देने के वजह से इन्हें समाजशास्त्र के पिता के रूप में भी जाना जाता है। इसके बाद जो है इन्होंने सामाजिक व्यवस्था व प्रगति के विज्ञान के नाम से समाजशास्त्र को कहा। एक संबोधन इन्होंने क्या कहा, जो समाजशास्त्र है या सामाजिक व्यवस्था एवं प्रगति का विज्ञान है। तो इसके बाद यहाँ पे जो है पॉइंट उसको देख लेते हैं। समाजशास्त्र के पिता के रूप में अगस्त काम्टे को जाना जाता है। समाजशास्त्र में प्रत्यक्षवाद या प्रत्यक्षवादी दर्शन के जन्मदाता के रूप से जाना जाता है। तो प्रत्यक्षवाद जो है क्या है, प्रत्यक्षवाद वैज्ञानिक अध्ययन करने की, वह समाजशास्त्र की वैज्ञानिक अध्ययन करने की एक विधि है, जिसे इन्होंने प्रत्यक्षवादी दर्शन के नाम से जाना है। इन्होंने कहा है कि जो समाजशास्त्र है वह प्राकृतिक विज्ञान का हिस्सा होने के नाते इसका भी वैज्ञानिक रूप से अध्ययन किया जा सकता है। तो प्रत्यक्षवाद वैज्ञानिक ढंग से अध्ययन करने की विधि को प्रत्यक्षवाद कहा जाने लगा। इन्होंने सामाजिक विज्ञान की आधारशिला रखी। सर्वप्रथम इन्होंने सामाजिक भौतिकी नाम दिया था समाजशास्त्र को। 1838 से 1838 से इसे सोशियोलॉजी अर्थात समाजशास्त्र के नाम से जाना लगा। इन्होंने विज्ञानों को एक पदानुक्रम का निर्माण किया और जिसमें इसमें इन्होंने शुरुआत गणित से की थी। तो इन्होंने जो विज्ञानों का स्तरीकरण या संस्तरण बताया उसमें इन्होंने पहले गणित, गणित के बाद खगोल शास्त्र, खगोल के शास्त्र के बाद इन्होंने भौतिक विज्ञान, भौतिक विज्ञान के बाद रसायन विज्ञान, रसायन विज्ञान के बाद इन्होंने जीव विज्ञान और जीव विज्ञान के बाद इन्होंने समाज शास्त्र की बात कही है। तो यह जो विज्ञानों का इनका क्रम है। तो क्रम में कभी-कभी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि प्रथम स्थान पर कौन से क्रम है, कौन सा विज्ञान है। तो प्रथम स्थान पर गणित को, दूसरे स्थान पे खगोल को, तीसरे पे भौतिक को और चौथे पे रसायन विज्ञान को, उसके बाद जीव विज्ञान को, उसके बाद इन्होंने समाजशास्त्र की क्रम में रखा है। तो कभी-कभी इसका क्रम भी पूछ लिया जाता है एग्जाम में। इसके बाद आ जाता है समाज के मूलभूत नियमों की खोज के लिए आनुभविक विधियों का प्रयोग को इन्होंने कहा है। इसके बाद इन्होंने समाजशास्त्र को सभी विज्ञानों की महारानी के रूप में संज्ञा दी है। इस संदर्भ में एक कथन बहुत इनका जो विरोध करके इन्होंने जब समाजशास्त्र शब्द नाम दिया तो उस समय इनका भी एक विरोध हुआ था। वह किया था किसने? राइट मिल्स ने। राइट मिल्स ने कहा कि समाजशास्त्र जो है दो भिन्न भाषाओं की अवैध संतान है, तो इसलिए इसका जो नाम है इन्होंने नीति शास्त्र अर्थात इथोलॉजी, इथोलॉजी सुझाया कि इसका नाम जो है समाजशास्त्र के बजाय इथोलॉजी शब्द का प्रयोग होना चाहिए। तो जॉन स्टुअर्ट मिल और रॉबर्ट बीड स्ट्रीट इन्होंने जो है समाजशास्त्र को समाजशास्त्र नाम रखने के लिए इनकी आलोचना की, क्योंकि यह लैटिन और ग्रीक दो शब्दों से मिलकर बना हुआ था। इसके बाद आते हैं तो कि इन्होंने प्रगति के नियम का प्रतिपादन किया और ज्ञान के विकास क्रम का नियम भी कहा जाता है। इसके बाद मानव मानव को इन्होंने बौद्धिक विकास के तीन स्तरों की चर्चा की है, सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट, क्योंकि यह दो बार या तीन बार से लगातार पूछा जा रहा है यह क्वेश्चन। तो इन्होंने जो बौद्धिक विकास के तीन स्तरों की चर्चा की है उसमें इन्होंने सर्वप्रथम धार्मिक या धर्मशास्त्र या काल्पनिक या थियोलॉजी की बात करते हैं। उसके बाद तत्वमीमांसी या तात्विक या अमूर्त अर्थात मेटाफिजिकल की बात करते हैं। उसके बाद या प्रत्यक्षवाद या वैज्ञानिक या पॉजिटिविस्ट अप्रोच की बात करते हैं। तो इन्होंने समाज के विकास के क्रम की चर्चा की है। उसके बाद यह जो है मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट है, मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट, क्योंकि पिछली बार भी पूछा गया था और इस बार भी इससे संबंधित एक कथन कथन और आरसी में जो है यह पूछ लिया गया था। इसके बाद आते हैं काम्टे का त्रिस्तरीय प्रगति का नियम समाज के उद्विकासी दृष्टिकोण का समर्थन था। तो इन्होंने जो है उद्विकासी दृष्टिकोण का प्रयोग करते हुए धर्मशास्त्री, तत्वमीमांसी और प्रत्यक्षवाद की बात कही है।
अगला पॉइंट है कि काम्ट जो है समाज को ऑर्गेनिज्म अर्थात सावयव के रूप में देखते हैं, क्योंकि इन्होंने उद्विकासी दृष्टिकोण का प्रयोग किया था, तो उसी हिसाब से इन्होंने सावयव का भी बात कही है। आगे बात करते हैं समाजशास्त्र के सभी विषयों को इन्होंने दो प्रमुख भागों में बांटा है। यह भी कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। तो इन्होंने सामाजिक स्थिति की, सोशल स्टैटिस और सामाजिक गतिकी अर्थात सोशल डायनामिक की चर्चा की है। कहीं कहीं पे इसे सामाजिक स्थिति की शास्त्र कहा जाता है और इसे गतिकी शास्त्र भी लिखा हुआ प्रश्न में मिल जाता है, तो इसे आप ध्यान रखेंगे कि दोनों तीनों एक ही हैं। इसके बाद ये बात करते हैं सामाजिक स्थिति में क्या कहते हैं कि समाज जो है के भिन्न भागों की परस्पर क्रिया और प्रक्रिया की खोज से संबंधित है, और सामाजिक गतिकी जो है वह समाज रूपी जीव की परिवर्तन प्रक्रियाओं और स्वरूपों का अध्ययन पर केंद्रित करता है। तो इन्होंने कहा सामाजिक स्थिति जो है वह समाज के ऐसे भागों का अध्ययन करती है जो क्रिया या प्रक्रिया अर्थात समाज के संचालन से संबंधित होते हैं। वहीं सामाजिक गतिकी होती है जो वह समाज में होने वाले परिवर्तन और किन प्रक्रियाओं से परिवर्तन हो रहा है, उसके क्या स्वरूप है, इनका अध्ययन होता है। इसके अलावा जो है इनकी जो प्रमुख पुस्तकें हैं उसमें the course the course of positive philosophy 1830 से 1842 के बीच लिखी गई थी। इसके बाद discourse of the positive spirit नामक पुस्तक जो 1944 में, रिलीजन ऑफ ह्यूमैनिटी जो है इनकी तीन प्रमुख पुस्तकें हैं जो कि एग्जाम में पूछी जाती है। तो यह कुछ महत्वपूर्ण तथ्य थे जो कि एग्जाम के परिप्रेक्ष्य से अगस्त काम्टे से संबंधित क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं। तो आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।